कोविड नाइंटीन को लेकर सभी चीज़े बंद कर दी गई थी जिसके बाद धीरे-धीरे सभी चीज़े पट्रियों पर लौट्टी हुई दिखाई दे रही हैं मुरादबाद के जिलादिकारी राकिश कुमार सिंग वावरिस पुरुष अधिशक पर भार कर चौदी ने बिलारी तहसील में पहुंच कर शिकायत करताओं की समस्याएं सुनी और यह कहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार की हमेशा यह मंशा है कि सभी की समस्याओं कर समधान होन मुरादबाद जनपत में 15 सितंबर से अब पुन्हा शिरू हो गया है जिसमें आज समपूर समधान दिवस में कोविड-19 की गाइडलाइन के अनुसार समपूर समधान दिवस का आयोजन किया गया और फर्यादियों की समस्याएं सुनी गई जनपत मुरादबाद की सभी तहसीलों पर समपूर समधान दिवस आयोजित किया गया मुरादबाद के जिलाधिकारी राकेश कुमार सिंग वा वरिष्ट पुलिस अधर प्रभाकत चौधरी ने जनपत बिलारी तहसील पहुँचकर समपूर समधान दिवस में भाग लिया और सभी शिकायत करताओं की शिकायत सुनने के साथ प्रतियक वैक्ति की समध्या का समधान करने की बात कही गई इस हफसापर जनपत मुरादबाद के बिलारी तहसील में कोविड-19 के मर्दे नदर सुरक्षा के सभी इंतिजाम किये गए थे प्रतियक शिकायत करता को शारीरिक दूरी बनाने के साथ सहयों की अपील भी की जा रही थी सभी लोग एक दूसे से दूरी बनाय हुए खड़े हुए थे और अपनी बारी का इंतिजार करते हुए दिखाई दे रहे थे अधिकारियों वरा प्रतियेक वैक्ति की शिकायत बड़ी गंभीरता के साथ सुनी गई और उन्हें ये विश्वास दिलाया गया कि आपकी समस्या का समधान किया जाएगा उत्तप्रदे सरकार ने कोविड-19 के मद्य नजर हर महत्यपूर कदम उठाए हैं और जंता की समस्याओं का समधान करने के निये भी कारे किये जा रही हैं लगबग 5-6 महीने के बाद जनपत मरदबाद में संपूर समधान दिवस आयोजित किया गया जिसमें सभी शिकायतों को सुनने के साथ अधिकारियों ने ये विश्वास दिलाया कि जंता की समस्याओं का समधान होगा बिलारी तहसील में संपूर समधान दिवस के अफसर पर अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे बिलारी अधिकारी भी मौजूद रहे हैं तो वही मुरदभा सदर तैसील में भी संपूर समधान दिवस के अफसर पर अपरजिल अधिकारी प्रिशासन लक्ष्मी शंकर सिंग के साथ अन्य अधिकारियों ने सभी शिकायत करताओं की समस्यां बड़े दिहान पुर्वक सुनी और ये विश्वा दिलाया कि शासन और प्रिशासन का हमेशा ही प्रियास है कि आपकी समस्यां का समधान हो इस अफसर पर सुरक्षक की द्रश्टी से सभी इंतिजाम किये गए थे सभी शिकायत करता एक दूसरे से शारीरी दूरी बनाय हुए खड़े हुए थे और अपनी भा अंदर ही संपन करा ली जाए जिससे तहसील में आने वाले सभी शिकायत करताओं की समस्याओं का समधान किया जाए तहसील दिवस में सोशल डिस्टेंसिंग का पालम करते हुए मास सेनेटाइजर जो भी कोवीड के बचाओं के उपाय है उसको दिश्टगत रखते हुए त आज का दिन भी महुत अच्छा है अभी तक गर्मी से लोग बेहाल हो रहे थे पानी नहीं बरस रहा था पानी की अतिया हो सकता थी यह सुर दिन पर आज पानी भी मरसाथ शुरू हो गई है मार्च में मार्च में 15 मार्च को 16 मार्च को हुआ था लास उसके बाद आज 1 सितंबर से शुरू हुआ था क्योंकि 1 सितंबर को आर्गनाइज नहीं हो पाया सब्सक्राणों से आज पहला तशीर दिवस है सिकायट करता उसे अपील करूंगा कि अती आवश्चा को तभी आए सरशनी दर्फास लेकर के सेस्बंदी की दर्फास लेकर के नौ आए जहां अती आवश्चा को वहां आए अपनी समस्या रखे और उसका निश्तान किया जाएगा